नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सिंचीज किचिन में आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही सिंपल, बहुत ही क्विक और बहुत ही टेस्टी बनने वाली कद्दू की सबसी जो कि मसालेदार सबसी है और आप इसे रोटी और चपाती के साथ या पराठे के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं तो चली बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम लेंगे आधा किलो कद्दू और इसे हम इस तरह से पतले-पतले स्लाइसे में काट लेंगे आप चाहें तो काट कर भी दो सकते हैं अब हम एक पं लेंगे और पं में हम डालेंगे सर्सों का तेल 3-4 बड़े चमझ धील सर्सों के तेल से जब दुआ निकल जायेँ और थोड़ा सा color change हो जाए इसमें हम डालेंगे एक चोटी चमज मेथी के दाने और एक चोटी चमज जीरा इसे हम अच्छी तरह भून लेंगे अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन सुखी लाल मिर्चे और बारा से पंद्रा कड़ी पत्ते या मीठे नीम के पत्ते अब इसमें हम डालेंगे एक बारी कटा हुआ प्याज मीडियम आकार का प्याज आप चाहें तो थोड़ा बड़ा प्याज भी ले सकते हैं मिठा सी ऑ सब्याज डालने से कद्दू की सब्जी में एक हलकी सी मिठास आती है हालं कि कद्दू जो है वह अपने आप में मीठा होता है बड़ कभी कभी जो कद्दू Napoleon होता है वह मीठा नहीं होकर एक यूट्रल फ्लेवर में होता है ऐसे में सबजी में बहुत टेस्ट आ जाता है जब हम प्यास डालते हैं पर जो लोग प्यास नहीं खाते हैं वो इसे स्किप भी कर सकते हैं अब आप यहां पर देख सकते हैं कि हमारा प्यास लगभग लगभग पक चुका है वो ट्रांस्लूसेंट हो चुका है बस इस टेज तक हमें प्यास को पकाना है अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच एक छोटी चम्मच अदरक लसुन का पेस्ट बारिक कटी हुई दो हरी मिर डाता है और बहुत ही बढ़ कर इसका स्वाइब आता है कि तो आप कोशिश करें अगर आपको यह मिर्ची मिलती है तो बहुत ही अच्छा होगा अगर ना भी मिले तो आप नॉर्मल जो हरी मिर्ची मिलती है आप उसको डाल सकते हैं हमें इसे एक मिनिट управ बोन लेना है और जब अच्छे से भून जाए इसमें अब हम डालेंगे अपने बारी कटे हुए कद्दू आप देख सकते हैं यह बहुत ही पतले पतले स्लाइसस में मैंने काटा है इन्हें बहुत जादा मोटा नहीं रखना है इससे दो चीजें होती है पहली कि इस सबजी का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा हो जाता है क्योंकि हम बहुत मोटा नहीं कर रहे हैं स्लाइसस पतले कर बना रहे हैं और दूसरा कि यह बहुत ही इं सब चीजों को मिला लेंगे और फिर हम इसे पकने के लिए रख देंगे अब इसमें हम एक से दो मिनट के बाद इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और इसे हम फिर से एक बार मिला लेंगे अब सब्जी को हमें तब तक पकाना है जब तक हमारे कतु सॉफ्ट नहीं हो जाते और और अल्मोस्ट पक से नहीं जाते अब इसमें हम डालेंगे वान फॉर्थ टीस्पून टर्मरिक पाउडर याने हल्दी पाउडर एक टीपुन जीरा पाउडर दो टीपून धनिया पाउडर और तीन टीपून लाल मिर्ज पाउडर यहां पर ये कश्मीरी लाल मिर्ज पाउडर है आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी कम यां ज़ादा अपने हिसाब से भी कर सकते हैं अब इन सब चीजों को हम आपस में एक बार मिला लेंगे अच्छी तरह से आपने यहां पर ध्यान दिया होगा कि हमने सब्जी को अभी तक ढखा भी नहीं है और सब्जी और मुस्ट पक चुकी है तो यह फाइदा हो रहा है हमारी सब्जी को पतले स्लाइस में काटने का और स्वाद भी इसका बहुत जादा पानी डालेंगे बन फोर्थ कप पानी डालने का यहां पर रीजन है वह यह है थाकि सबसी थोड़ी सी ज्यूसी हो जाए और थोड़ी सी मॉइस्ट हो जाए ताकि जब आप इसे रोटी के साथ यह चपाति के साथ खाए तो यह बहुत ही ड्राइन लगे सूख ही ना लगे आधी चोटी चमच, ड्राइ मैंगो पाउडर या फिर जिसे हम अमचूर भी कहते हैं और एक चोटी चमच शक्कर शक्कर हम यहां पर इसलिए डाल रहे हैं ताकि हम जो ड्राइ मैंगो या अमचूर पाउडर का इस्तिमाल कर रहे हैं वो न्यूट्रलाइज हो जाए मीठा कद्धो की सबजी बनकर तयार करेगा और देखे कितना खुबसुरत कलर आया है सब्जी का और उतनी ही टेस्टी लगेगी है सब्जी पैस इसमें डाल दीजिये फाइनली बारी कटा हुआ हरा धनिया और बस आपकी सबजी बनकर तयार है सर्फ करिए इसे कर्मा गरम चपाती या पराठे के साथ तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सबस्ट्राइब करें साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें जिससे की आपको मेरे लेटिस वीडियो के नोटिफिकेशन भी मिलते रहें मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ तब तके लिए टेक केर